ओम शांती, 13 जन्वरी 2022, बाबा के महवाक्या, मीठे बच्चे, तुम्हे इस कांटों के जंगल को दैवी फूलों का बगीचा बनाना है, नई दुनिया का निर्मान करना है, प्रश्ण, तुम बच्चे बाब के साथ कौनसी सेवा करते हो, जो कोई भी नहीं करता उत्तर, सारे विश्व में, सूर्य वम्शी, चंद्र वम्शी राजधानी की स्थापना करने की सेवा, तुम बच्चे ही बाब के साथ साथ करते हो, जो कोई भी नहीं कर सकता तुम अभी नई दुनिया का फाउंडेशन लगा रहे हो, तो जरूर इस पुरानी दुनिया का विनाश होगा दैवी फूलों का बगीच्चा बनाना, कांटों के जंगल को खतम करना, यह बाब का ही काम है गीत ओम नमो शिवाय ओम शांती जब कोई साथू, संत या विद्वान लोग भाशन करते हैं, तो पहले कोई न कोई को नमस्ते करते हैं कोई शिवाय नमहा कहते, कोई कृष्ण नमहा कहते, कोई गनेश नमहा भी कहते हैं परन्तु नमस्ते तो उन्चे ते उन्चे एक बाब को ही करना चाहिए बच्चे जानते हैं, उन्चे ते उन्चा एक भगवान है, उनका नाम शिव है गाते भी है शिवाय नमहा शिव को हमेशा बाबा कहते हैं शिव बाबा पहले पहले रचना रचते हैं रचेता एक है, रचना भी वास्तों में एक है रचता बाब को और रचना दुनिया को कहा जाता है बाब जो दुनिया क्रियेट करते हैं, सो जरूर नई ही क्रियेट करेंगे परन्तु बाब जरूर पुरानी दुनिया में ही आएंगे इसलिए बाब को पतित पावन कहा जाता है सारी दुनिया के मनुश्य मात्र, उसमें भी खास भारत वासी बाब को याद करते हैं कि पतित पावन आओ जब सब दुखी और पतित हो जाते हैं, तब ही बाब को पुकारते हैं परन्तु दुखी कब हुए और याद कब से करते हैं, यह नहीं जानते बाप बैठ समझाते हैं, आगे भी समझाया था कि हे बच्चे, तुम अपने दुख सुख के जन्मों को नहीं जानते हो मैं जो ग्यान का सागर, नौलिजफुल हूँ, वह बैठ तुमको समझाता हूँ श्रिबाबा कहते हैं, मैं मनुश्य स्रष्टी का बीजरूप भी हूँ मुझे पतित पावन भी कहते हैं, तो जरूर पतित दुनिया भी है, पावन दुनिया भी है पावन दुनिया को हैवन, अथवा गादन कहां जाता है फिर जब दुनिया पतित होती है, तो कांटुम का जंगल कहां जाता है बेशुमार मनुश्य हो जाते हैं, माया का राज्य शुरू हो जाता है किसको भी समझाना है कि आज से पांच अजार वर्ष पहले भारत गादन ओफ गौद था मनुश्य बहुत सुखी थे, नई दुनिया में सिरफ भारत ही था कोई भी खंड का नाम निशान भी नहीं था नए भारत में फिर नई धिल्ली भी थी, जिसको परिस्तान भी कहां जाता था भारत हीरे जैसा था, उसको ही सुकधाम भी कहते थे अब तो भारत पुराना है, उनको ही दुखदाम कहते हैं अब बाबा समझाते हैं, आजकल दिल्ली में विश्व नवनिर्मान प्रदर्शनी कर रहे हैं मनुश्यों को समझाने के लिए कि यहां विश्व नया कैसे होता है चित्र सामने रख कर और कोई समझाना सके ना कोई ऐसी विश्व नव निर्मान प्रदर्शनी खोल सके यह पहले बार ही है जो भ्रमा कुमार कुमारिया बैठ समझाते हैं भारत नया था तब ही सुखी थे लक्ष्मी नारायन राज्य करते थे विश्नुपुरी नई दुनिया थी नई दुनिया का निर्मान यानी फाउंडेशन लगाना यह परमपिता परमात्मा का ही काम है भारत वासी जो खुद ही अपने को पतित ब्रष्टाचारी कहते हैं वे नए विश्व का निर्मान करना सके तुम जानते हो वो लोग क्या-क्या फाउंडेशन लगाते हैं बाप कहते हैं मैं स्वर्ग नई दुनिया का फाउंडेशन लगाता हूँ पुरानी दुनिया का विनाश होना है यह है कांटों की दुनिया मनुष्य जैसे कांटे हैं एक दो को दुख देते रहते हैं भारत गाडन ओफ अल्ला था गौड ने स्थापन किया था शिवाय नमहा भी कहते हैं शिव बाबा ने कैसे स्थापन किया बरोबर भ्रह्मा द्वारा गाडन ओफ अल्ला व दैवी पूलों का बगीचा स्थापन कर रहे हैं कांटों के जंगल को बदल दैवी स्वराज्य स्थापन करेंगे बच्चों को निमंत्रन देते हैं यहां भी बच्चों ने निमंत्रन दिया कि बाबा आकर देखो कि हम चित्रों पर कैसे समझाते हैं कि नई दुनिया की स्थापना और पुरानी दुनिया का विनाश कैसे हो रहा है आप आकर देखो और श्रीमत दो बुला रहे हैं अब इन चित्रों पर किसको समझाना तो बहुत सहज है उपर में परमपिता परमात्मा का चित्र है शिवाय नमहा सबसे उंच है वह फिर नई दुनिया रचते हैं नए भारत में इन देवी देवता लक्ष्मी नारायन का ही राज्य था तो उंचे ते उंचा परमपिता परमात्मा वह फिर से सूर्यवंशी चंद्रवंशी राजधानी की स्थापना करते हैं भ्रमा और भ्रमा कुमार कुमारियों द्वारा वह सत्युग आदी में थे तो स्थापना जरूर कल्युग अंत में ही की होगी सो अब फिर संगम युग पर कर रहे हैं वास्तों में सभी आत्मय शिव की संत्रान हैं और प्रजापिता भ्रमा के भी बच्चे हैं हर एक आत्मा में पाठ सारा नूंधा हुआ है पहले पाठ धारी यह है जिसको पूरे चोड़ासी जनम लेने हैं उनर जनम लेने का रसम तो शुरू से चलता आया है सतो प्रधान फिर सतो रजो तमो बने हैं सतो प्रधान जब थे तो सुर्य वम्षी लक्ष्मी नारायन का राज्य था सोला कला संपूर्ण थे फिर चोडा कला बने इन दो युगों को गाडन फ्लावर कहां जाता है पहथा सुकधाम यह चित्रों पर समझाना बड़ा सहज है उपर मेश्य बाबा जिस द्वारा विश्व नवनिर्मान हो रहा है ब्रह्मा, विश्नु, शंकर उनको रचने वाला यह श्य बाबा है यह बच्चों को समझाना है कि नई दुनिया की स्थापना और पुरानी दुनिया का विनाश होता है अब इतने सब धरम है, सिरफ एक देवी देवता धरम नहीं है वह प्राय लोप है, जो देवी देवता धरम वाले थे, वह अपने को हिंदु कहला रहे हैं क्योंकि सत्युग में सब पावन थे, अब सब पतित है, बाबा का नाम ही है पतित पावन अब पतित बनाने वाला कौन है, यह बाप ही समझाते हैं, बच्चे फिर और भाई बहनों को समझाते हैं पतित बनाने वाला है रावन, जिसको वर्ष वर्ष जलाते हैं, रावन का कोई रूप नहीं है, वह है गुप्त, पाँच विकार स्थ्री के, पाँच विकार पुरुष के भारत का बड़े ते बड़ा दुश्मन है ही रावन, जिसने भारत को कोडी मिसल बनाया है, अब इस रावन पर जीत पहनों, मेरी मत द्वारा इस समय सब पतिक बन गए हैं, इस कारण परमपिता परमात्मा की ही श्रीमत चहिए, श्रीमत है भगवान की, भगवान वाच, हे बच्चों, अत्वा आत्माई, तुम सारा समय देह अभिमानी रहे हो, अब देही अभिमानी बनू, तुम आत्मा अमर हो तुम ही शरीर छोडती और लेती हो, बाब कहते हैं, हे ब्रह्मा, तुम अपने को नहीं जानते हो, तुम्हारे लिए ही गाते हैं, आधा कल्ब भ्रह्मा का दिन, आधा कल्ब भ्रह्मा की रात तुम बच्चे इन बातों को समझे हुए हो, तब तो प्रदर्शनी खोली है, अब इन चेत्रों द्वारा समझाओ। अब यह ब्रह्मा और भ्रह्मा कुमार कुमारिया, परंपिता पर्मात्मा द्वारा अपना वर्सा ले रहे हैं, गाया जाता है ज्यान सूर्य प्रगता, अज्यान अंधेर विनाश। उस सूर्य की बात नहीं, मैं ग्यान सूर्य इस समय ग्यान वर्षा कर रहा हूँ, जिससे तुम पतित से पावन बन रहे हो, बर्सात का पानी कोई को पावन नहीं बनाएगा, मुझे पतित पावन कहते हैं, मेरे पास ही नौलेज है कि पतित से पावन और फिर पावन से पतित कैसे बनते हैं। पावन नई दुनिया और पतित पुरानी दुनिया को कहा जाता है? पतित बनाता है रावन, रावन को शैतान और राम को भगवान कहा जाता है? वह राम सीता वाला नहीं, तुम बच्चों को यह स्थापना और विनाश का राज भी समझाना है। इसके लिए यह विश्व नवनिर्मान प्रदर्शनी है, कोई भी शास्त्र में यह नहीं है कि परम्पता परमात्मा भ्रम्मा द्वारा सुकधाम की स्थापना करते हैं, रावन फेर धुकधाम बनाते हैं, बाप आकर सुकधाम बनाते हैं, आधा कल्प सुख, आधा कल्प दुख, सत्युग त्रेता दिन, द्वापर कल्युग रात, रात में ठोकरे खाते हैं, भगवान को ढूणने के लिए धक्का खाते हैं, यह भी ड्रामा में नून्द है, आधा कल्प ज्ञान, आधा कल्प भक्ती, ज्ञान का सागर, अथवा ज्ञान सूर्य, परम्पता परमात्मा को ही कहा जाता है, भारत में ही शिव जयन्ती मनाते हैं, इससे सिद्ध है कि भारत ही शिव की जन्म भूमी है, मुझे आना भी पति दुनिया में पड़े, तब तो आकर पति तुमको पावन बनाऊ, जो पूज्य लक्ष्मी नारायन थे, वही पुजारी बने हैं, आपे ही पूज्य, आपे ही पुजारी, वही लक्ष्मी नारायन की आत्मा, जिनको 84 जन्म भोगने हैं, तो भिन्न नाम रूप में भोगने हैं, तो यह भ्रम्मा जो स्थापना करते हैं, वही भिर पालना करते हैं, अभी वह आत्मा पतित बनी हैं, तो फिर उनके ही शरीर में आकर, उनका नाम भ्रम्म पहले पहले तो यह बाते समझानी है कि परमपिता परमात्मा से तुम्हारा क्या संभंध है जरूर कहेंगे बाप है वह तो सब आत्मों का बाप हुआ शिर बाबा के तुम सब बच्चे हो इस समय भगत हो भगवान को सब याद करते हैं भगत कहते हैं हे भगवान हमको भगती का फल दो हम दुखी हैं जीवन मुकती दो सादू लोग भी साधना करते हैं कि हमें मुकती जीवन मुकती दो इस समय सब कारते हैं कि आकर पतितों को पावन बनाओ, बाबा डारेक्षन देते हैं कि ऐसे ऐसे समझाओ, हम आत्मा शांती धाम में रहने वाली है, अब एक शरीर छोड़, दूसरा ले पाट जरूर बजाना है, वर्णों से भी पास होना होता है, यह ड्रामा अविनाशी बना हुआ है, चकर फिरता ही रहता है, इसको भी जानना चाहिए कि कैसे फिरता है, पतित पावन एक, रच्ता एक, दुनिया भी एक, पूछते हैं, पावन से पतित कैसे बने, रावन की आसुरी मत पर चलने से पांच विकार आ जाते हैं, पांच विकारों को ही रावन मत कहा जाता है, इसलिए रावन को जलाते हैं, परंतु रावन जलता ही नहीं, अब बाप कहते हैं, बच्छे तुमको इस रावन पर जीत पानी है, जो जीतेंगे वही रामराज्य के मालिक बनेंगे यह है अंतिम जनम, अर्थाद स्रिष्टी का अंत है, स्रिष्टी का आदी भी बाप करते हैं, अंत का विनाश भी बाप करते हैं, बाप कहते हैं, मैं नई दुनिया का फाउंडेशन भी लगाता हूं, और पुरानी दुनिया का विनाश भी कराता हूं गाया हुआ है भ्रह्मा द्वारा स्थापना अब भ्रह्मा अकेला तो नहीं होगा भ्रह्मा कुमार और कुमारियों द्वारा भारत को गाडन ओफ दाईवी फ्लावर बनाता हूं यह तो है कांटों का जंगन इनको अब आग लगनी है तुम अब जागे हो मनुष्य तो सोये हुए हैं यहां तो दुख अशान्ती है बच्चों को हमेशा अपने शान्ती धाम स्वीट होम को याद करना है तो स्वीट बादशाही वर्से में मिलेगी इस रावन राच्य को भूलते जाओ भारत जो परिस्तान था सो अब कब्रस्तान बना है फिर परिस्तान बनेगा यह चक्र है विश्व नई तयार हो जाएगी तो पुरानी को जरूर आग लगेगी अब तुमको नई दुनिया के लिए तयार होना है फिर वहाँ चल कर हीरे जवहरों के महल बनाएंगे अब तो जोपडियां हैं कल्प कल्प पतित दुनिया सो पावन बनती है पावन सो पतित बनती है पतित धीरे धीरे बनते है मकान नया जल्दी बनता है पुराना होने में टाइम लगता है ग्यान से तुम नए विश्व के मालिक बन जाएंगे अब तुम सोला कला बनते हो फिर चोदा कला फिर धीरे धीरे कला कमती होती जाती है अब कल्युग में है नो कला, भारत पावन्था, अब पतित बना है, यहाँ खेल भारत पर ही है, रावन से हारे हार, अब तुम श्रीमत पर जीत पाते हो अच्छा, मीठे मीठे, सिखिलदे, बच्चों प्रती, मात पिता, बाप दादा का याद प्यार और गुद मॉनिंग, रुहानी बाप की, रुहानी बच्चों को नमस्ते धार्णा के लिए मुख्यसार पहला, श्रीमत पर भारत को पावन बनाने की सेवा करनी है रावन की मत को छोड़, एक बाप की श्रीमत पर चलना है दुसरा, इस दुखधाम को भूल, अपने सुईट होम, शान्ती धाम को याद करना है स्वयम को नई दुनिया में चलने के लिए तयार करना है वर्दान, अपने स्रेष्ट कर्म रूपी दरपन द्वारा, भ्रह्मा बाप के कर्म दिखलाने वाले बाप समान भव एक-एक ब्रामन आत्मा, स्रेष्ट आत्मा, हर कर्म में ब्रह्मा बाप के कर्म का दरपन हो ब्रह्मा बाप के कर्म, आपके कर्म के दरपन में दिखाई दे जो बच्चे इतना एटेंशन रखकर हर कर्म करते हैं, उनका बोलना, चलना, उठना, बैठना सब भ्रम्मा बाप के समान होगा. हर कर्म वर्दान योग्य होगा, मुख से सदैव वर्दान निकलते रहेंगे, फिर साधारन कर्म में भी विशेष्टा दिखाई देगी, तो यह सर्टिफिकेट लो तब कहेंगे बाप समान. स्लोगन अव्यक्त स्थिती का अनुभव करने के लिए बाह्य मुखता को छोड़, अंतर मुखी एकांत वासी बनो. लवलीन स्थिती का अनुभव करो बाप का बच्चों से इतना प्यार है, जो सदा कहते, बच्चे जो हो, जैसे हो, मेरे हो. ऐसे आप भी सदा प्यार में लवलीन रहो. दिल से कहो, बाबा, जो हो, वह सब आप ही हो. कभी असत्य के राज्य के प्रभाव में नहीं आवो. अपने सत्य स्वरोप में स्थित रहो. ओम शान्ति. कभी असित रहो. अजय को अजय को अजय को अजय को